हीरा है कोई पत्थर है, कोई हीरा है कोई पत्थर है।
ओम शांति। जब आत्मा देह धारण करती है तो श्वासें चलनी शुरू हो जाती हैं और मन भी संकल्प रचना शुरू कर देता है। एक एक श्वास, एक एक संकल्प जब बाह्य दुनिया से प्रभावित होता है तो आत्मा पर बाहर की चीजें, जिसे कहते हैं परभाव, पराया भाव, हावी होने लगता है। पर यदि हर श्वास में, हर संकल्प में बाबा की याद है, बाबा के गुण, बाबा का ज्ञान समाहित है, तो आत्मा स्वधर्म में, निज गुणों में, ईश्वरीय शक्तियों में रम जाती है, शक्तिशाली बन जाती है। तो हर श्वास, हर संकल्प एक बाबा की याद में, एक बाबा की बात, एक बाबा के गुण, एक बाबा की शक्तियां हमारे जीवन में यदि समा जाएं तो जीवन लौकिकता से ऊपर अलौकिक बन जाए। इस ब्राह्मण जीवन का हम संपूर्ण आनंद उठा पाए, है ना। और इस आनंद को उठाने का समय इसके बाद फिर कभी नहीं मिलेगा, है ना। तो अभी इसी संकल्प को बुद्धि में रखते हुए कि श्वासोश्वास हम बाबा की याद में अपने जीवन को सफल करते रहें, हम बाबा की मुरली सुनेंगे। आज है 27 सितंबर 2023। बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, कालों का काल आया है तुम सबको वापस ले जाने। तैयार हैं सभी? इसलिए याद से विकर्मों का बोझा खत्म करो, अपनी देह से मोह निकाल दो। क्या तैयारी करेंगे?
याद से विकर्मों का बोझा खत्म करेंगे और देह से मोह निकालेंगे। हम्म, प्रश्न है, भक्तों की कौन सी पुकार जब बाप सुन लेते हैं? हम्म, तो भक्त खुश होने के बजाय दुखी होने लगते हैं। बड़ा रमणीक प्रश्न है, उत्तर भी रमणीक है। भक्तों पर जब दुख आता है, हम्म, तब कहते हैं, हे भगवान मुझे इस दुख की दुनिया से ले चलो, हम्म, मेरी इस पतित दुनिया में दरकार नहीं। लेकिन जब बाप पुकार सुन करके ले जाने के लिए आते हैं तब रोते हैं। वंडरफुल बात है ना। डॉक्टर को कहते हैं ऐसी दवाई दो जो हम तंदुरुस्त हो जाएं। तो बाबा आया है ले जाने के लिए और बच्चे क्या कहते हैं कि दवाई ऐसी दो जो तंदुरुस्त हो जाए, ऊपर जाना ना पड़े, है ना। एक बनाया हुआ ना नाटक भी, स्वर्ग में एक सीट खाली है, तो पहले तो भगवान को बुलाते रहते हैं कि आ जाओ, हमें ले जाओ। और जब भगवान आते हैं, नारद मुनि कहते हैं ना कि चलो स्वर्ग में सीट खाली है, तो फिर क्या कहते हैं कि हमें ठीक कर दो, हम नहीं जाना चाहते। तो वंडर है ये दुनिया का। आज का गीत है दूर देश का रहने वाला आया देश पराए।
दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। मन से मन की पूछ रहा है, मन से मन की पूछ रहा है, अपना भेद छुपाए।
दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पर आए। दूर देश का रहने वाला आया। देख उसे एक पेड़ से मैना बोली, देख उसे एक पेड़ से मैना बोली, आओ आओ मुसाफिर बोलो अपनी बोली, मुसाफिर बोलो अपनी बोली, क्यों इतने घबराए, क्यों इतने घबराए।
क्या? टूटा घोंसला बना रही हूँ, बना सको तो बुला रही हूँ, क्यों न हाथ बटाए, क्यों न हाथ बटाए।
दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पराए, दूर देश का रहने वाला आया।
भूला मुसाफिर रूठ गया, हाँ रूठ गया, दिल तोड़ दिया। भूला मुसाफिर रूठ गया, हाँ रूठ गया, दिल तोड़ दिया।
पाया था एक राज भूल के छोड़ दिया, फिर लेने को हम आए। दूर देश का रहने वाला आया, आया देश पराए, दूर देश का रहने वाला आया।
ओम शांति। दूर देश में बाप भी रहते हैं और तुम बच्चे भी रहते हो। अब यह बाप यहाँ क्यों आया है? क्यों आया है? दूर देश का बाप इतनी दूर से यहाँ क्यों आए हैं? बाप को क्यों याद करते हैं? हे भगवान आओ, आकर के हमको वापस ले जाओ। यह आत्मा कहती है, अपने घर मुक्ति धाम ले जाओ। यह तो जैसे कालों के काल को पुकारते हैं। भक्ति मार्ग में समझ नहीं है हम किसको पुकारते हैं कि हमको इस पतित दुनिया के संबंध से छुड़ाकर साथ ले चलो, हमको यहाँ रहने की दरकार नहीं है। और फिर कोई की आत्मा जब शरीर छोड़ती है, हम्म, तो कितने दुखी होते हैं, रोते पीटते हैं। एक तरफ तो बुलाते हैं, बाबा आकर के हमको यहाँ से ले जाओ। एक तरफ तो बुलाते हैं, इस शरीर से मुक्त करो, परंतु जब मुक्त करते हैं, हम्म, तो रोते चिल्लाते हैं। ऐसे ही होता है ना। भक्ति मार्ग में पुकारते हैं परंतु समझते नहीं हैं। बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ, परंतु समझते नहीं है कि किसको बुला रहे हैं, कालों के काल को बुला रहे हैं। सावित्री सत्यवान की कहानी है। वह तो एक की आत्मा को ले जा रहे थे, परंतु सावित्री ले जाने नहीं दे रही थी। ऐसे कहानी बताते हैं ना कि सावित्री यमराज के पीछे पीछे जाने लगी, ले जाने नहीं दे रही थी।
मनुष्य जब शरीर छोड़ते हैं तो शरीर में मोह होने के कारण आत्मा छोड़ना नहीं चाहती। डॉक्टर को कहते हैं ऐसी दवाई दो जो हम तंदुरुस्त हो जाएं। ऐसे ही कहते हैं ना। शरीर को हम छोड़ना नहीं चाहते। साथ में फिर कहते भगवान आओ, आकर हमको साथ ले जाओ। एक तरफ कहते हैं कि ले जाओ और दूसरी तरफ डॉक्टर को कहते हैं हमें तंदुरुस्त कर दो। वंडरफुल बात है ना, है ना। अभी तुम खुशी से चलते हो, सब रेडी चलने के लिए। मनुष्यों का तो दुनिया में मित्र संबंधियों आदि में मोह है, हमारा है चेक करना। अब पूछते हैं क्या तुमको मित्र संबंधियों आदि से छुड़ाऊं, है ना। दुखी है, परेशान है तो बाबा पूछते हैं क्या उनसे छुड़ाऊं? ले तो जाऊं, फिर तुम इन संबंधियों की याद छोड़ो। हम्म, बाबा तो ले जाएंगे, परंतु पहले मन बुद्धि से उनको छोड़ना पड़ेगा ना। अंतकाल अगर बच्चों आदि को सिमरेंगे तो क्या होगा? तो फिर ऐसा जन्म मिल जाएगा। हम्म, जैसी अंतमति होगी वैसी गति होगी। बाबा कहते हैं तुम आत्माओं को इस शरीर से अलग कर मैं ले जाऊंगा, फिर तुमको मित्र संबंधियों आदि की याद तो नहीं पड़ेगी। पूछ रहे हैं बाबा, मैं तो ले जाऊंगा, आप सबको मित्र संबंधियों की याद तो नहीं पड़ेगी। पिछाड़ी में एक बाप को ही याद करना है, यह है मुख्य अभ्यास। किसी की याद ना आए, बस एक बाबा की याद। तो बाबा कहते हैं पुनर्जन्म में तो फिर यहाँ आना नहीं है, इसलिए देह सहित सबको भूलते जाओ, दूसरों की तो बात ही छोड़ो, इस देह को भी भूलते जाओ, मुझ एक बाप को याद करो। जब तक तुम पवित्र नहीं बनेंगे तब तक तुमको ले नहीं जा सकता हूं। अब मैं तुम आत्माओं को ले जाने आया हूं, परंतु तुम्हारे ऊपर विकर्मों का बहुत बोझा है। यह आत्माओं से बात कर रहे हैं। विकर्मों का बोझा ऐसे दिखाई थोड़ा ना दे रहा है, आत्मा के ऊपर है। बाबा आत्माओं को देख रहे हैं, ले तो जाएं, पर इतना बोझ जो उठाया है इसका क्या करना है।
बाप परम धाम से आए हैं, पराए देश में। अपना देश स्वर्ग जो स्थापन करते हैं उसमें तो उनको आना नहीं है। बाबा पराए देश ही आते हैं, अपने देश में नहीं आते हैं। यहाँ तुम दुखी होकर बुलाते हो, हम्म, मुझे तो एक ही समय आकर सभी आत्माओं को वापस ले जाना है। चाहे खुशी से चलो चाहे नाराजगी से चलो, जाना तो पड़ेगा, चलना है जरूर। बेहद का बाप कालों का काल आत्माओं को वापस ले जाते हैं। गोया सभी मनुष्यों का विनाश करने आते हैं। ले जाना यानी सबका विनाश। पति पत्नी होते हैं, पत्नी का पति मर जाए तो कितना रोती है, हम्म, कितना रोती है। अभी कहते हैं हमको ले चलो, हमें कुछ नहीं चाहिए, परंतु तुम पतितों को तो ले जा नहीं सकते, इसलिए पावन बनाने आया हूं। पावन तब बनेंगे जब अपने को अशरीरी समझेंगे। तो पावन बनने की पहली कंडीशन क्या है? अशरीरी समझना। देह सहित देह के सब संबंध भूलेंगे। मुझ एक बाप को याद करेंगे तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। युक्ति तो बहुत अच्छी बतलाता हूँ, कल्प कल्प, पर फिर युक्ति पर चलना भी तो होगा ना। युक्ति से मुक्ति मिलती है। तुम जानते हो यह सब शरीर खाक हो जाएंगे। होलिका होती है तो उसमें धागा जलता नहीं है, हम्म, आत्मा जलती थोड़ी ना है, तो आत्मा भी जलती नहीं। बाकी इस भंभोर को आग लगनी है। सभी शरीर जलकर खाक हो जाएंगे और आत्मा शुद्ध हो जाएगी। सुन रहे हैं सभी, परंतु इसको यदि हम अपने सामने देखें, चित्रित करें, मन बुद्धि से देखें, तो हम उस चीज का अनुभव भी कर सकते हैं कि ये शरीर जलकर खाक हो जाएंगे, परंतु मैं आत्मा अजर अमर अविनाशी बिल्कुल पवित्र शुद्ध हो जाऊंगी। आत्माओं को शुद्ध बनने के लिए निरंतर देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करना है। पुरुषार्थ सब करते हैं, परंतु निरंतर ये पुरुषार्थ करना है।
देह होते भी अपने को आत्मा समझ बाप के साथ योग लगाना है। जैसे संन्यासी लोग ब्रह्म अथवा तत्व से योग लगाते हैं, कहते हैं हम तत्व में लीन हो जाएंगे, ऐसे कहते हैं। तत्व से बुद्धि योग लग जाता है, ब्रह्म महातत्व में लीन हो जाएंगे। ऐसे नहीं कि शरीर छोड़ देते हैं, हम्म, ऐसे नहीं होता। समझते हैं तत्व से अथवा ब्रह्म से हम योग लगाते लगाते ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। इसलिए हम उनको ब्रह्म ज्ञानी, तत्व ज्ञानी कहते हैं। तत्व का ज्ञान है। तुमको ज्ञान है? क्या ज्ञान है? हम आत्माएं तत्व में रहती हैं। तत्व से योग नहीं लगाना है, पर हमें पता है कि हम तत्व में रहती हैं। वह समझते हैं हम उस तत्व में लीन हो जाएंगे। अगर कहें हम जाकर वहां रहेंगे तो भी ठीक है, तो भी ठीक है। आत्मा लीन तो होती नहीं है, आत्मा तो है ही ना, सदा है, सदा रहेगी, तो लीन तो नहीं होती है ना। बुदबुदे का मिसाल देते हैं, हम्म, लेकिन वह तो रॉन्ग है। आत्मा का अस्तित्व कभी भी मिटता नहीं है। ज्योति में लीन होने की बात ही नहीं, बात ही नहीं है, होने की तो बात छोड़ दो। तो बाबा कहते हैं अविनाशी आत्मा में सारा पाठ भरा हुआ है, जो कभी विनाश हो नहीं सकता। आत्मा अविनाशी है, आत्मा में नूंधा हुआ पाठ भी अविनाशी है। सन्यासी विकारों का सन्यास करते हैं, बाकी वापस तो कोई जाते नहीं, वापस थोड़ा ना जाते हैं, यहाँ ही पुनर्जन्म लेते रहते हैं, वृद्धि होती जाती है। सबको सतो रजो तमो से पास होना ही है। हम्म, ऐसा नहीं होगा कि कोई इस सृष्टि में आए और फिर एक दो जन्म के बाद वापस चला जाए। नहीं, कितना भी संन्यास करो, ब्रह्म में लीन होने का अभ्यास करो, जंगल में जाओ, लेकिन सृष्टि का नियम जो है वो यही है कि हमें पुनर्जन्म में आना ही है। ड्रामा में यह सब नोंद है।
अभी तो देखो बीमारियां भी कितनी अनेक प्रकार की निकली हैं, पहले इतनी नहीं थी। ड्रामा में यह सारी नोंद है। तुम बच्चे जानते हो बाबा आया ही है सब आत्माओं को वापस ले जाने, तो ये सब तैयारियां तो होनी है, जाना है ना। कहते हैं बाबा हमको वापस ले चलो। मुक्ति, जीवन मुक्ति तो सबको मिलनी है, तो वापस तो जाना ही है, परंतु सब सतयुग में तो नहीं आ सकते। जो जो जिस समय आते हैं उसी समय उस धर्म में ही फिर आना पड़ेगा, है ना। तुम जानते हो फलाने फलाने धर्म फलाने टाइम पर आते हैं, हम जानते हैं ना। बाबा ने सब समझा दिया है। बाबा भी कल्प पहले मुआफिक आया हुआ है। इतनी सब आत्माओं को वापस ले जाएंगे। इस धरनी को कितनी खाद मिलनी है, इतने सब शरीर खत्म हो जाएंगे तो कितनी खाद मिलेगी। नई दुनिया को भी खाद चाहिए ना। तो सब मनुष्य जानवर आदि खत्म हो खाद बन जाएंगे। फिर सतयुग में कितना अच्छा फल देते हैं, जो तुम बच्चों ने साक्षात्कार भी किया है। हम्म, ऐसे थोड़ी ना धरती को इतनी खाद मिली होती है तभी तो इतना अच्छा फल देती है। तुम बच्चे जानते हो बाबा कालों का काल है। सब कहते हैं बाबा हम खुशी से आपके साथ चलते हैं, हमको ले चलो, हमको यहाँ बहुत दुख है। यह है ही दुख देने वाली दुनिया। दुख धाम में एक दो को दुख देते रहते हैं, अपार दुख है। हम्म, अब तुमको सुख में ले जाने आया हूं। अब एक को याद करेंगे तो वर्षा पा सकेंगे, नहीं तो राजाई का वर्षा पूरा पा नहीं सकेंगे। पूरा पाना है तो पूरा याद में रहना है, फिर प्रजा में चले जाएंगे। बाप आकर राजाई का सुख देते हैं और कोई भी धर्म स्थापक राजधानी स्थापन नहीं करते हैं, केवल बाबा राजधानी स्थापन करते हैं। यह तो राजधानी स्थापन कर रहे हैं, है ना, गुप्त वेश में सब कुछ हो रहा है गुप्त रीति।
गुप्त रूप से बाबा की मुरली हम सुन रहे हैं, परंतु कितना सुन रहे हैं, कितना समा रहे हैं, कितना स्वरूप में ला रहे हैं, ये सब गुप्त रूप में हो रहा है। और इस पढ़ाई के आधार पर ही पद निर्धारित हो रहे हैं, सब गुप्त। तो बाबा कहते हैं कोई को पता नहीं है कि सतयुग में लक्ष्मी नारायण की राजधानी कैसे स्थापन हुई। हम्म? शरीरधारी देवताएं कहाँ से आए, कहाँ से आए? जबकि कलयुग में असुर थे, असुरों और देवताओं की लड़ाई तो चली नहीं है। ऐसा कुछ हुआ थोड़ी ना है जो दिखाया गया है, बताया गया है शास्त्रों में। न लड़ाई की बात है, न विकार की कटारी चलती है। फिर क्यों दिखाते हैं लड़ाई लगी? कौन सी लड़ाई लगी, कहाँ लड़ाई लगी? मूंझ गए हैं। सृष्टि तो वही है, सिर्फ समय बदलता है। यह है बेहद का दिन, बेहद की रात। सतयुग त्रेता को दिन कहा जाता है। यहाँ तो लड़ाई होती नहीं, परंतु वह राजधानी उन्हों को कैसे मिली? कलयुग में तो राजधानी है नहीं। कहते हैं बाबा वंडरफुल है आपकी स्थापना का कर्तव्य। इतने बच्चों को सुखी बनाते हो। बाकी हाँ, अपने अपने पुरुषार्थ अनुसार ऊंच पद पा सकते हैं। तुम जानते हो पांच हजार वर्ष बाद परम पिता परमात्मा आते हैं। भल करके कोई प्रभु, कोई गॉड कहते हैं। पिता तो है ना। पिता कहना कितना अच्छा है, अपनी अपनी भाषा में बोलते हैं, परंतु पिता कहना कितना अच्छा है। ईश्वर हमारा पिता है, शिव बाबा है। सिर्फ प्रभु कहने से इतना मजा नहीं आएगा। गॉड कहने से सर्वव्यापी समझ लेते हैं। फादर कहा जाए तो सर्वव्यापी कह ना सके। तो दिल से कहो मेरा बाबा, है ना। बाबा कहते हैं फादर कहा जाए तो सर्वव्यापी कह ना सके। अब तुम आत्माएं सुन रही हो, अब आत्मा समझकर हम कहते हैं मेरा बाबा। पहले भले कहते थे परम पिता परमात्मा ओ गॉड फादर, पर फादर की भासना नहीं आती थी। परंतु अब तुम आत्माएं सुन रही हो, समझती हो, हमारा बाबा आया हुआ है।
हमको योग से पवित्र बना रहे हैं। तो बाप टीचर सतगुरु को याद करना पड़े। यहाँ बच्चों को भासना आती है सम्मुख रहने से। मधुबन में आते हैं तो सबको बाबा की भासना आती है। हम तो आत्मा है, इस शरीर से पाठ बजाते हैं। बाबा हमको लेने आए हैं, हम पुरुषार्थ करते हैं, बाबा से योग लगाएं। बाबा को याद करते करते बाबा के पास चले जाएंगे। कोई सन्यासी जो बहुत उत्तम होते हैं तो वह भी ऐसे बैठे बैठे शरीर छोड़ देते हैं। पहले से ही शरीर से अलग आत्मिक स्थिति का अभ्यास करते हैं। समझते हैं हम आत्मा जाकर ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। उन्हें ज्ञान तो नहीं है कि परमात्मा कौन है, क्या होता है हमारा, परंतु इतना जानते हैं कि हमें ब्रह्म में लीन होना है। सभी मोक्ष अथवा मुक्ति के लिए ही पुरुषार्थ करते हैं, क्योंकि संसार में बहुत दुख है तो दुख से मुक्त होना चाहते हैं, इसलिए मोक्ष अथवा मुक्ति चाहते हैं। उन्हों को यह मालूम नहीं रहता कि दुनिया का चक्र फिरना है, मुक्ति नहीं मिल सकती। हमारा पाठ जरूर अविनाशी होना चाहिए। तुम्हारी बुद्धि जिन्न मिसल होनी चाहिए। जिन्न की कहानी कहते हैं ना, बोला हमको काम दो नहीं तो खा जाएंगे। फिर उसको काम दिया, सीढ़ी चढ़ो और उतरो। तो हमारी बुद्धि भी जिन्न के मिसल है, इसको बिजी रखना है, नहीं तो बुद्धि में व्यर्थ व्यर्थ जो ख्यालात आएंगे ना, वो आत्मा को खा जाएंगे। इसलिए परम धाम जाओ और फिर नीचे आओ। तुमको भी बाप कहते हैं मेरे साथ बुद्धि योग लगाओ, नहीं तो क्या होगा, माया जिन्न खा जाएगी। माया है जिन्न, योग लगाने नहीं देती है। अच्छे अच्छे पहलवान बहादुर को भी माया कच्चा खा जाती है। तुम जानते हो बाबा सिखलाने आया हुआ है। कहते हैं बच्चे अब सम्मुख आया हूं, मुझे अब याद करो, नहीं तो माया जन खा जाएगी। बाबा को याद करो नहीं तो माया खा जाएगी। यह काम दिया जाता है तुम्हारे ही कल्याण के लिए।
तुम विश्व के मालिक बन जाएंगे। हाँ, जिन के मुआफिक ऊपर जाने से फिर नीचे आने से, बार बार बाबा से योग लगाने से हमारा ही कल्याण होगा, हम विश्व के मालिक बन जाएंगे। अपने को आत्मा समझ शरीर का भान छोड़ देना है। सन्यासी माना देह सहित सब सन्यास, बाकी अपने को आत्मा समझना है। तुम जानते हो ज्ञान और योग बल से बाबा हमको सो देवी देवता बनाते हैं। राजाई स्थापन हो रही है, यह राजयोग है। यह बातें शास्त्रों में नहीं हैं। पांडव इतना राजयोग सीखे, फिर क्या हुआ? क्या हुआ? दिखाते हैं ना पहाड़ों पर गल मरे, है ना, कोई प्राप्ति नहीं हुई। बस जाकर पहाड़ पर गल मरे, फिर कैसे पता पड़े कि राजाई कैसे स्थापन हुई? तो वास्तविक कहानी क्या है ये अब हम जानते हैं। अब इन बातों को तुम समझ सकते हो। बाबा कहते हैं अब मुझे याद करो और ट्रस्टी बनकर श्रीमत पर चलो। हम्म, बाबा को याद करना है और दुनिया में रहते, गृहस्थ व्यवहार में रहते ट्रस्टी बनकर बाबा की श्रीमत प्रमाण चलना है। हर बात में राय लेते रहो। बच्चों आदि की शादी करानी है, मना थोड़ी करते हैं। हर एक का हिसाब किताब अलग है। जैसे जैसे जो बच्चे हैं उनका हिसाब देख राय दी जाती है। कहेंगे बच्चों को शादी करानी है, भल करो। हम्म, पैसा तुम्हारे पास है तो मकान भल बनाओ। हम्म, कहीं डर के मारे पूछते नहीं हैं। बाबा कहते कि ऐसा नहीं है, बाबा मना थोड़ी करते हैं, मना नहीं है। मकान आदि बनाए, बच्चों की शादी आदि कराकर हिसाब चुक्त करो। अभी समझते हैं कौन अच्छा पद पा सकते हैं। कितना डिफिकल्ट है, इसमें बड़ी दूरादेशी बुद्धि चाहिए। राजाई पानी है, राजाई पाना इतना भी सहज नहीं है, कम बात थोड़ी है। जब तक काम खलास हो जाए, बच्चों आदि का हिसाब चुकतू कर छुट्टी करो।
कोई से हिसाब है, कर्जा है, वह तो पहले उतारो। स्थूल पहले हिसाब किताब चुकतो करो, सूक्ष्म हिसाब किताब फिर योग बल से चुकतो होगा। यह भी समझने की बात है। कन्याओं को कोई बोझा नहीं होता है। दुनिया में भी ऐसी जिम्मेवारियां नहीं सौंपते हैं कन्याओं को, तो इसलिए बाबा कहते हैं कि कन्याओं को कोई बोझा नहीं होता है। क्रिएटर को सब काम खलास करना है, फिर बाबा वारिस बना सके। माया भी अच्छी रीति खटकाएगी। माया भी कोई कम थोड़ी है, वो भी अपना पूरा जोर लगाएगी। परंतु तुम यह भी समझते हो, हम्म, बाबा तो बहुत मीठा है। माया अपना काम करती है तो बाबा अपना भी काम करते हैं। सबको पवित्र बनाए वापस ले जाने आए हैं। ऐसे बाप में तो बहुत लव होना चाहिए। कितना लव होना चाहिए, है ना? कोई गिनती हो सकती है कितना लव होना चाहिए? मीठी चीज है ना। सतयुग में अपार सुख है, इसलिए स्वर्ग को सब याद करते हैं। कोई मरता है तो कहते हैं स्वर्ग पधारा। कितना मीठा नाम है। जो पास्ट हो जाता है उसका फिर भक्ति मार्ग में नाम बाला रहता है। तो स्वर्ग पास्ट हो गया तो इसलिए भक्ति मार्ग में नाम बाला है। तो बाबा कहते हैं कि सतयुग त्रेता में यह बातें नहीं होती। वहां ऐसे नहीं कहेंगे स्वर्ग पधारा या कोई मर गया, नहीं। तो बाबा ने जिन्न का काम दे दिया है। हम्म, सभी करेंगे। अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, नहीं तो क्या होगा? हम्म, नहीं तो माया रूपी जिन्न तुमको खा जाएगा। हम्म, तो माया का बनेंगे, माया खा जाएगी। माया का नहीं बनना है, हमें बाबा का बनना है। तो इसीलिए जिन्न के मुआफिक बुद्धि को बार बार निरंतर बाबा के साथ लगाते रहो। बाबा कहते याद करना पड़े, आत्मा निश्चय कर बाप को याद करना है। हाँ, शरीर निर्वाह अर्थ कर्म तो करना ही है। कई बार ऐसे सोचते हैं ना, बाबा ने कहा है कि याद करना है तो बस याद में ही बैठ जाएंगे, काम नहीं करेंगे। याद रखें, काम तो करना ही है। आठ घंटा तो शरीर निर्वाह के लिए चाहिए, क्योंकि तुम कर्मयोगी हो।
हम्म, फिर तुम पुरुषार्थ करो। आठ घंटा अपने पुरुषार्थ के लिए भी निकालो। अपने को ऐसे समझो, बस हम बाबा के बन गए, ऐसे समझो। यह शरीर तो पुराना है, इससे ममत्व मिट जाना है। ऐसे ऐसे ड्रिल करो। मिटते मिटते, याद करते करते अगर किसका ममत्व रह गया, हम्म, तो क्या होगा? अभ्यास कर रहे हैं, पुरुषार्थ कर रहे हैं, फिर करते करते कुछ रह गया तो राज्य भाग्य पा नहीं सकेंगे, तो कुछ भी ना रहे। विश्व का मालिक बनने में मेहनत चाहिए, मेहनत करनी है। ऐसे नहीं कि बस सुबह शाम याद में बैठे खत्म, नहीं, मेहनत चाहिए। बाबा आया है दुख धाम से लिबरेट कर ले जाने, इसलिए उनको लिबरेटर और गाइड, पतित पावन कहते हैं। पंडा भी है, समझाना है। रावण राज्य का विनाश और राम राज्य की स्थापना करने बाप को आना पड़ता है। वही शांति की स्थापना करते हैं। उनके जो मददगार बनते हैं उनको पीस प्राइज मिलती है। पीस स्थापन करने वाला ही पीसफुल राज्य देते हैं। वही मोस्ट बिलवेड बाबा है जो हमको कल्प कल्प वर्षा देते हैं। जितना श्रीमत पर चलेंगे तो श्रेष्ठ बनेंगे। तुम जानते हो श्री श्री से हम श्री लक्ष्मी श्री नारायण बनते हैं। इक्कीस जन्मों के लिए सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी स्थापन हो रही है। तो पूरी मेहनत करनी है, पूरा पुरुषार्थ करना है।
अच्छा मीठे मीठे सिक्के रूहानी बच्चों पे रूहानी बाप दादा का दिल जान सिको प्रेम से नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, दूरांदेशी बन कर्म बंधन को समाप्त करना है।
कोई भी हिसाब किताब व कर्जा है तो उसे उतार हल्का बन, वारिस बन जाना है। दूसरा, कर्म योगी बन, कर्म भी करना है। साथ साथ आठ घंटा स्व के पुरुषार्थ में देना है। सभी से ममत्व जरूर मिटाना है। वरदान है, प्रवृत्ति में रहते भी समर्पित हो सेवा की धुन में रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। क्या वरदान मिला? बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। कैसे बनेंगे? जब प्रवृत्ति में रहते भी समर्पित हो सेवा की धुन में रहेंगे, है ना? जो बच्चे प्रवृत्ति में रहते भी समर्पित हैं, उनके सहयोग से सेवा का वृक्ष फलीभूत हो जाता है। उनका सहयोग ही वृक्ष का पानी बन जाता है। जैसे वृक्ष को पानी मिलने से अच्छा फल निकलता है, ऐसे श्रेष्ठ सहयोगी आत्माओं के सहयोग से वृक्ष फलीभूत होता है। ऐसे सेवा की धुन में सदा रहने वाले, प्रवृत्ति में रहते समर्पित हो चलने वाले बच्चे बाप दादा के दिल तख्त नशीन बनते हैं। तो बनना है ना सबको दिल तख्त नशीन। स्लोगन है, कम से कम समय में संकल्पों को मोड़ने और ब्रेक लगाने की युक्ति सीख लो तो बुद्धि की शक्ति व्यर्थ नहीं जा सकती। हम्म, कम से कम समय में संकल्पों को मोड़ने और ब्रेक लगाने की युक्ति सीख लो तो बुद्धि की शक्ति व्यर्थ नहीं जा सकती। तो ये अभ्यास जरूर करना है। तो आज होमवर्क क्या करेंगे? बुद्धि को एक सेकंड भी व्यर्थ बातों में, हम्म, व्यर्थ की चिंताओं में, व्यक्त की बातों में व्यर्थ नहीं जाने देंगे, क्योंकि बुद्धि यदि व्यर्थ में गई इसका मतलब माया हमको खा गई।
तो इसलिए बुद्धि को जिन्न के मुआफिक ऊपर बाबा के साथ जोड़ेंगे और इधर कर्म योगी बनकर कर्म करेंगे। जैसे ही थोड़ा फ्री हुए बुद्धि ऊपर, अगर ऊपर नहीं गई तो इधर उधर चली जाएगी। इसलिए पूरा अटेंशन देंगे सारा दिन। कर्म करते भी अगर एक सेकंड भी फ्री हुई बुद्धि तो ऊपर बाबा से जोड़ेंगे। तो बिल्कुल फ्री नहीं छोड़ना, माया को हमें बिल्कुल चांस नहीं देना। एक दो दिन भी यदि ये प्रैक्टिस करेंगे ना तो बस फिर निरंतर याद में रहने की हमें आदत हो जाएगी। ठीक है ना? तो आज बार बार हर काम करते बुद्धि को बाबा से जोड़े रखेंगे। अच्छा, ओम शांति।
ज्योति बिंदु परमात्मा से है मेरी आत्मा, अब चल कर ले मिलन। परमानंद का अनुभव कर, ओ परमानंद का अनुभव कर, तू धन्य बना जीवन। ज्योति बिंदु परमात्मा से है मेरी आत्मा, अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन। प्रभु की प्राप्ति का मूल मंत्र है संपूर्ण समर्पण।
है आत्मा चल प्रभु को सौंप दे तू सारा जीवन। ओ देख प्रभु तेरे निकट विराजे, ओ देख प्रभु तेरे निकट विराजे, कर ले अभिवादन। ज्योति बिंदु परमात्मा से।